हलो दोस्तों कैसे हैं आप I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे आज हम बनाने जा रहे हैं चने के दाल का पराठा जो खाने में बहुत स्वाधिश्ट होता है और कीचन में रखे हुए सामागरी से आप इसे जटपड बना भी सकते हैं और इसे बनाना भी बहुत आसान होता ह तो चलिए फिल इसे बनाना हम सुरू करते हैं सबसे पहले हम चने के दाल को भीगोएंगे हमने 100 ग्राम चने का दाल लिया था इसको हमने 2 गंटे पहले ही भीगो दिया था क्यूंकि चने के दाल बहुत जल्दी फूल जाते हैं आप देख सकते हैं हमारे चने के दाल कितनी कर लेंगे कि अब हम गयास पर खूकर रखेंगे और इसमें हम एक बड़ा चम्मज ऑईल डालेंगे जब हमारा ओएल अच्छे से गर्न हो जाये तब इसमें हम एक तेजपता डाल देंगे दो बड़ी इलाइशी डालेंगे आधा चम्बज इसमें हम जीरा डालेंगे और एक पिंच इसमें हम हिंग डालेंगे और चात में इसमें हम चार से पाच हरी मिर्च भी डाल देंगे और सारी चीज को हम मिला लेंगे अब इसमें हम आधा चोटा चम्बज हल्दी पाउडर डालेंगे और अपनी भीओ हुए चने के दाल को भी डाल कर सारी चीज को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे हमारे चने के दाल अच्छे से मिक्स हो गए है अब इसमें हम तेस्ट के रिकॉर्डिंग नमक डाल देंगे नमक को भी अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे अब इसमें हम बहुत थोड़ा सा पानी डालेंगे अगर पानी जादा हो जाएगा तो हमारा दाल दीला हो जाएगा और पाराटे भी अच्छे से नहीं बनेंगे अब हम कूकर को बन करके चार से पांच सीती आने तक दाल को पकाएंगे पाच सीती आ गया है कूकर में अब हम गैस को बन कर देंगे जब तक हमारी कूकर का प्रेशर रिलीज हो रहा है तब तक हम पराटे के लिए आटा गूत लेते हैं हम आटा बहुत सॉप्ट गूतेंगे क्यूंकि सॉप्ट रहेगा तो हमारे पराटे फटेंगे नहीं और असानी से बन भी जाएंगे हमने आटा गूत लिया है आप देख सकते हैं हमारे कूकर से प्रेशर भी रिलीज हो चुका है यह देखिए दाल कितनी अच्छे से पग भी गए है अब हम सारे दाल को एक मिकसर जार में डालेंगे और इसमें हम दो चम्मज पानी डालेंगे पानी को ज्यादा नहीं डालना है नहीं तो हमारे दाल गीले हो जाएंगे और इस दाल को हम पीस लेंगे आप देख सकते हैं हमने सारे दाल को पीस लिया है अब इसमें थोड़ा सा बारिक कटा हुआ दनिया की पत्ती डाल देंगे और इसे दाल में अच्छे से मिकस कर देंगे अब हम एक आठे की लोई ले लेंगे जितना लोई हम पराठे के लिए लेते हैं उतना ही लेंगे और आठे की लोई को इस तरह से घुमाएंगे और एक कटोरी की तरह सेब देंगे अब इसमें हम दो से तीन चम्माच चने के डाल को रखेंगे और इस तरह घुमाते हुए लोई को हम बंद कर देंगे ये देखे हमारे लोई बन चुकी है अब इसमें हम थोड़ा सा सुखा अटा लगाकर हलके हाथ से गोला आकार में बेलेंगे अब हमारा तबा भी गर्म हो चुका है अब हम पराठी को तवे पे डालेंगे और हम पराठी को मीडियम फ्लेम पर सेकेंगे बेलेंगे आप देख सकते हमारा तरब से शेख चुका है अब इसे हम पलट देंगे और दोनों साइट से तेल लगाकर अच्छे से पराठी को शेक लेंगे हमारे पराटे कितनी अच्छी से फूल गए हैं अब हमारे पराटे खाने के लिए बिल्कुल तयार है आप देख सकते हैं हमारे पराटे कितने गुई की तरह सौट बने हैं आप इसे सबजी दही या बटर किसी भी चीज के साथ खा सकते हैं अगर आपको हमारी रेश्पी अच्छी लगे तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें बताइएगा कि हमारी रेश्पी आपको कैसी लगी अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाली नई रेस्पी की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले थैंक यू